राजस्थान के पीसीसी अध्यक्ष शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा गुरुवार को दिल्ली दौरे पर रहे। गोविंद सिंह डोटासरा ने NewsIndia से खास बातचीत में बताया है कि 26 दिसंबर से किसान आंदोलन के समर्थन में राजस्थान के प्रत्येक जिले में मंत्री से लेकर कार्यकर्ता तक प्रदर्शन करेंगे। गोविंद सिंह डोटासरा से खास बातचीत करी है दिल्ली के ब्यूरो चीफ प्रशांत शर्मा ने।
साथ मौजूद हैं राजस्थान पीसीसी के चीफ और शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा। आइए उनसे जानते हैं आज वो दिल्ली दौरे पर है। डोटासरा जी आज दिल्ली दौरे पर रहे, आपने कांग्रेस के प्रोटेस्ट में भाग लिया, क्या कहेंगे पहले?
तीस दिन से अन्नदाता सड़कों पे बैठा है, सर्दी में परेशान हो रहा है, रात को पाले में ठंड में परेशान है, उसके बावजूद भी मोदी सरकार सुन नहीं रही है। हमारे नेता राहुल गांधी जी ने, प्रियंका गांधी जी ने, सीडब्ल्यूसी मेंबर, एमपी, राज्यसभा गुलाम नबी आज़ाद जी, हम चार स्टेट्स के पीसीसी चीफ सब महामहिम से मिलना चाहते थे, समय मांगा, समय दिया, फिर निरस्त कर दिया, पैदल मार्च करना चाहते थे उसको निरस्त कर दिया। किसान की बात नहीं सुन रहे हैं, जनप्रतिनिधियों की बात नहीं सुन रहे हैं, विपक्षी प्रमुख दल की बात नहीं सुन रहे हैं। तो ये अत्याचार, अन्याय ये मोदी जी की सरकार किसानों के ऊपर क्यों कर रही है, ये समझ से परे है। अपने चंद उद्योगपति मित्रों को फायदा देने के लिए ये जो तीन काले कानून लाए गए हैं, ये तीनों कानूनों के बारे में कभी भी किसी भी किसान संगठन ने, किसान ने किसी भी लोकसभा में, राज्यसभा में या किसी विधानसभा में किसी भी जनप्रतिनिधि की मांग नहीं की। तो ये तीन बिल किस प्रकार से आ गए, इनको वापस क्यों नहीं ले रहे हैं? आज तीस दिन बाद में भी अन्नदाता सड़कों पे है, सुनवाई नहीं कर रहे हैं, जनप्रतिनिधियों की नहीं सुन रहे हो आप, किसानों की नहीं सुन रहे हो। तो ये अराजकता का माहौल, ये दादागिरी, ये अन्याय, ये अत्याचार इन किसानों पे जो सत्तर परसेंट से ज़्यादा जनता है और जो सौ परसेंट लोगों का पेट पालती है, उस वर्ग के साथ में आप कर रहे हो। ये आने वाला समय आपको बता देगा कि मोदी जी केवल झूठ बोल के, झूठे जुमले गढ़ करके कुछ दिन राज किया जा सकता है, लेकिन जनता की वाई वाई नहीं ली जा सकती, जनता का जो है आशीर्वाद नहीं लिया जा सकता है। जो मुद्दे आपने सात साल पहले एनडीए वन के समय प्रधानमंत्री बनने से पहले दिए थे, उन मुद्दों का जवाब जनता जाना चाहती है। कहाँ दो करोड़ लोग एक महीने में, एक साल में नौकरी के लिए आपने बात कही थी, किसान के आय को दुगुनी करने की आपने बात की थी, किसान की लागत का पचास परसेंट मुनाफा की आपने बात की थी, वो कहाँ गए? तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये गूंगी बहरी सरकार सुन नहीं रही है। आज जो जिस प्रकार का अत्याचार किसानों पे हो रहा है, कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी, सोनिया गांधी जी, हम लोग सब किसानों के साथ में खड़े हैं और अंत में हार इन्हीं की होगी, इनको मुंह की खानी पड़ेगी, जैसे भूमि अधिग्रहण कानून में इनको खानी पड़ी थी।
अच्छा सर, बात करें जैसे आज धारा 144 लगा दी, वहीं सिंधु बॉर्डर पे किसानों को रोक दिया, राजस्थान से जब किसान रवाना होते हैं तो उन्हें राजस्थान पुलिस आने देती है, लेकिन सांझा बॉर्डर पे आते ही उन्हें हरियाणा पुलिस रोक देती है। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हरियाणा पुलिस हो चाहे मध्य प्रदेश की पुलिस हो, मोदी जी का इतना बड़ा आतंक है और सभी स्टेट्स में जहां बीजेपी का शासन है वहां पर इन्हीं का हुक्म चलता है। और मैं तो कह कहता हूं कि इससे बड़ा अन्याय कभी हिंदुस्तान में न हुआ न होगा कि 80 परसेंट सत्तर परसेंट जो अन्नदाता है उसकी बात भी आप नहीं सुन रहे हो। और वो यही तो कह रहा है कि भाई हमको नहीं चाहिए आपके ये काले कानून, आप वापिस ले लीजिए, इससे हमारा नुकसान होगा, इससे हमारी हम जो किसान हैं वो किसान नहीं रह के मजदूर बन जाएंगे, हमारी जो उपज है उसके ऊपर उद्योगपति डाका डालेंगे, जमाखोरी बढ़ेगी, एमएसपी हमारी खत्म हो जाएगी। जो मोदी जी मुख्यमंत्री रहते हुए मनमोहन सिंह जी जब प्रधानमंत्री थे तो कानून बनाने की बात करते और उसमें एमएसपी का अनिवार्यता की बात करते थे, वो मोदी जी आज एमएसपी का जब ए, कानून लाए हैं तो एमएसपी अनिवार्य क्यों नहीं कर देते, झंझट खत्म हो जाएगा।
ये थे राजस्थान के PCC Chief Govind Singh Dotasara, जो कह रहे हैं कि कांग्रेस पीछे नहीं हटेगी और 26 तारीख से राजस्थान के प्रत्येक जिले में कांग्रेस के मंत्री हो चाहे कोई कांग्रेसी नेता हो, सभी किसान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कृषि बिलों के खिलाफ लड़ाई में उतर जाएंगे। कैमरामैन अंकुश के साथ प्रशांत शर्मा, NewsIndia, दिल्ली।